हालो दियर स्टुडेंट्स टोड़ी विलिस्कस वर्स्टीट नंबर 32 इमेज फॉर्मेशन वाइस फेरिकल मिरर एंद मिरर फॉर्मूला वी मस्ट कॉसिडर दा फॉलिंग रूल्स ओर इमेज फॉर्मेशन के रूल से हैं दे इंटर सक्षन ओफ अट लिस्टू रिफ्लेक्टेट रेज के उप पॉजिशन ऑफ इमेज ऑफ पॉंट अब्चक्ट अनि टू फॉलिंग रेज कें बी कंसिडर फॉर्मूले मैंने बता रखें किस तरसा असानी से इमेज फॉल्मेशन हो सकती है अरे पैरलल तो दो प्रिंस्पल एक्सिस आफ्टर इप्लेक्शन विल पॉस्ट तुरू दा प्रिंस्पल फोकस इन केस ऑफ पर कंकेव मिरर और अपियर तू डाइवर्च फोकस इन केस अफ पनकेव गॉन्वेक्स मिरर यानि कंके मिर में जो लाइट रेजर रिफ्लेक्शन के बाद फोकस से जाएगी और कॉन्वेक्स मिरर में वो फोकस से आती भी पड़तीत होंगी ठीक है अरे पासिंग थूदा पिपल फोकस अफ एक निए यानि जो प्रिंस्पल फोकस से होका जाएगी वो बाद में पैरलल हो जाएगी कि ए पर एब पासिंग थूदा सेंट्र अफ कुल वेचर आफ अंके मिरर और डार्ट इन दा दारेक्शन आफ दीर्ट्र आफ्ट अपल रिफ्लेक्ट्ट्टेट बैक अलों पका ऑलां सेम पात जो सेंट्र अव कर वेचरा से जाएगी आ जो अन्यों कर फोक्स मिर्ड़ों All of the mirror on the concave mirror और a convex mirror is reflected obligly. जो तरची जाएगी वो सी एंगल से ही reflect होके तरची ही वापस आएगी. अगर पॉंट पी पर टक्रा रही है तो रही है. Spherical mirror concave and convex जैसे हमने कल बताया था कि ये एक ओले का बाड़ होते हैं For ray diagram and position of image for different position of object refer NCRT textbook chapter 10 देखिए या chapter 10 की मेरी वीडियोस देखिए playlist में जाकर chapter 10 Hindi science, Hindi medium और English medium में से जो भी medium चाहिए वो छाटी है और उसको देखिए Mirror formula 1 upon F is equal to 1 upon V plus 1 upon U U है object distance and V is image distance F focal length relations between R yarni radius of curvature and F is F is equal to R upon 2 2 आदा कर लेते हैं इसको हाफ The formula for linear magnification of a spherical mirror M is H2 यानि height of the image H1 height of the object इसको आप असानिक लिए H I or H O लिकले minus V upon U what determines as the sign of M what is the signification of this sign and if M is negative, image is real negative sign source the image is real and inverted if M is positive, image is virtual now let us discuss some question a concave mirror produce a magnified image the object is placed मुने confuse कर दिया है कि concave mirror produce a magnified image कई cases में concave mirror magnified image produce करता है at the focus में highly magnified होता है ठीक है? तो between focus and pole में भी magnified होता है बट जो image बनती है वो virtual होती है अगर यह virtual लिख देते हैं हिंदी मीडियो में virtual लिखा हुआ है तो वह answer C है between focus and pole हिंदी मीडियो में लेकिन यहाँ virtual नहीं है ना image लिखा है तो इसलिए confusion होगा between focus and center of curvature में भी magnified बनती है enlarge बनती है और beyond the center of curvature यह nice ठीक है तो अब अगर यह image है virtual जैसे हिंदी मीडियो में जो है virtual लिखा है तो वह answer है between focus and pole तो C लगा दिया हमने अगर image virtual है तो एस पर हिंदी वीडियो question 2 है the position of image is at C and of same size of the object the position of object is at यह जो image C पर बन ली है और same size की object तो ऐसे case में जो object भी है उसी जगे होता है यह नहीं at the center of curvature D answer S का a mirror produce real inverted and highly enlarged image the mirror is the clearness में real भी है inverted भी है highly enlarged है mirror is concave mirror mirror is ठीक है A answer आगे the radius of curvature of a spherical mirror is 40 cm calculates focal length focal length तो focal length यह नहीं F होता है R upon 2 R कितना दिया है 40 D 40 आग 2 is equal to 20 cm 70 cm 16 16 15 19 20 20 20 20 पी पॉल ऑफ दा मिरर ऑन दा कंकेव और कॉंवेक्स मिरर इस रिफ्लेक्टेट पैलर टू दा पिस प्लेक्सिज फॉल्स है अब लिए तो अब लिए ही जाएगा पैलर नहीं पॉल्स अरे पासिंग तूरू दा सेंटर ऑफ करवेचर ऑफ कंके मिरर और डाक्टर इंदर अब सेंटर ऑफ करवेचर ऑफ कंके मिरर आफर एफ्लेक्शन इस रिफ्लेक्टेट बैक अलॉंग दा सेम पाथ तो यह प्रू है इस तरह से आपने च्छोटी सी वर्क्षिट की इप याव एव एनी प्रॉब्लम युकिन आस्किन कमेंट सेक्शन